पपीता बहुत ही हेल्दी एक सब्ज़ी है। ये खाने से कितना फ़ायदा है आप लोगों को तो पता ही है। हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस देखिए, आज मैं बना रही हूँ पपीता, आलू और कच्चा चने का एक बहुत ही tasty recipe. और ये जो पपीता है ना, ये हमारे खुद के प्लांट का है। तो यहाँ पे देखिए पपीता, आलू और हरा मिर्च मैंने ले लिया है और इसी पपीता आलू के साथ चना डाल के एक बहुत ही tasty सब्जी आज बनेगा विदाउट प्याज लहसुन सा, एकदम पूरा वेज सब्जी। और ये बंगाल में जैसे जिस दिन वेज खाया जाता है ना, तो बंगाली लोग ज़्यादा से ज़्यादा थर्सडे को ही वेज खाते हैं और उसी दिन के लिए ये सब्जी एकदम परफेक्ट है। सो गाइस आज यही सब्जी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही tasty बनता है। सो गाइस देखिए, गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा के कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और तेल थोड़ा सा गर्म हो चुका है। अभी मैंने डाला है यहाँ पे दो सूखा मिर्च और पाँच फोरन, तो एक तेज पत्ता भी मैंने डाल दिया। और ये जो सब्जी है ना, ये बिना प्याज लहसुन का बनेगा। तो गाइस देखिए, अभी इसी तेल में मैंने डाल दिया है आलू, और आलू छोटा-छोटा मैंने काटा है क्योंकि गैस में खाना बनाते हैं ना तो गैस जल्दी जल्दी बन भी जाता है। छोटा-छोटा सब्जी काटने से ना खाना भी जल्दी जल्दी बन जाता है और गैस का बचत भी हो जाता है क्या। तो गाइस देखिए, ये आलू को थोड़ा सा पहले थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, तो दो तीन मिनट फ्राई करेंगे ना, फिर उसके बाद पपीता डाल के फिर इसको फ्राई करेंगे। मतलब फ्राई मतलब इसको थोड़ा सा चम्मच चला लेंगे, थोड़ा सा ये थोड़ा सा पक जाएगा तभी इसमें मसाला डालेंगे। सो गाइस बंगाली लोग ना जैसे नॉनवेज ज़्यादा से ज़्यादा खाते हैं, वेज बहुत ही कम खाते हैं और खाते हैं सिर्फ थर्सडे को या कभी कोई त्यौहार हो उस टाइम पे। तो उस दिन के लिए बंगाली लोग जैसे नॉनवेज के बिना तो बंगालियों का नहीं चलता, लेकिन जब वेज बनता है तो कोई कोई बंगालियों का मुंह उतर जाता है। तो उस टाइम के लिए ये एकदम परफेक्ट एक सब्जी है। तो उस टाइम पे बना के खाएंगे ना, एकदम दिल खुश हो जाएगा। पता है ये इतना बढ़िया बनता है और ये चावल और रोटी दोनों के साथ ही अच्छा लगता है और बहुत ही ज़्यादा tasty और हेल्दी होता है। तो गाइस देखिए, ये देखिए अभी ना ये थोड़ा सा मैंने चम्मच चला लिया है, ये थोड़ा सा ना लाल हो चुका है। देखिए थोड़ा सा चम्मच चलाने के बाद थोड़ा सा जैसे ज़्यादा तेल नहीं डालिए, जैसे डीप ऑयल में तो नहीं फ्राई कर रहे, थोड़ा सा तेल डाल के उसके ऊपर इसको फ्राई करेंगे ना, ये थोड़ा लाल हो जाएगा। तो अभी ना इसमें कच्चा जो चना है, ये चना भी कितना पता है कितना हेल्दी होता है आप लोगों को तो पता है। और इस सब्जी में चना डाल के खाने का स्वाद ही अलग है। तो मैंने चना डाल दिया है और हरा मिर्च मैंने कच्चा पक्का हरा मिर्च डाला है। और देखिए गाइस यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक का पेस्ट। तो इसमें ना प्याज ना लहसुन कुछ नहीं जाएगा। ये सब्ज़ी एक बार ऐसे बना के ट्राई करके देखिए कितना बढ़िया बनता है। तो गाइस देखिए अदरक का पेस्ट एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, यहाँ पे हल्दी का पाउडर जो है वो एक चम्मच और फिर जीरा पाउडर, धनिया पाउडर। इसमें सूखा लाल मिर्च नहीं जाएगा। सूखा लाल लाल जो मिर्च है ना, उससे ना ये सब्ज़ी का स्वाद बिगड़ जाएगा, क्योंकि ये एकदम हेल्दी एक प्योर सब्ज़ी है। इसमें ये जो लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद ना इसका स्वाद अलग हो जाएगा। तो ऐसे अगर आप लोग बनाएंगे ना, थोड़ा ज़्यादा अगर तीखा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे ला जो हरा मिर्च है ना वो ज़्यादा यूज़ कर लीजिए, या या जो सूखा जो मैंने मिर्च डाला है वो भी थोड़ा ज़्यादा यूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पे जो पाउडर है ना, मतलब लाल मिर्च पाउडर, वो मत यूज़ कीजिए। तो गाइस मसाला मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी। तो ऑब्वियसली पानी डालने के बाद ही अच्छी तरीके से भूनना पड़ेगा, क्योंकि पानी डाल के ही अच्छी तरीके से भूना जाता है। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। तो गाइस देखिए मसाला मैंने अच्छी तरीके से भून लिया है। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। तो पानी आप लोग जैसा सब्जी रखेंगे, जिस इसमें ज़्यादा पानी भी रख सकते हो और कम सूखा भी रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा झोल भी नहीं रखूँगी, मतलब ज़्यादा पानी भी नहीं रखूँगी और ज़्यादा सूखा भी नहीं। तो 10 मिनट में देखिए मैंने पका लिया है। इसमें अभी भी थोड़ा सा पानी है देखिए। तो अभी देखिए, देखते हैं कि पका है या नहीं। तो देखिए पक चुका है। यहाँ पे देखिए सब्जी पक चुका है, लेकिन पानी अभी भी है। तो इतना पानी नहीं रखेंगे। ये जो सब्जी है ना, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी रहने से ना खाने में अच्छा लगता है। चावल या रोटी दोनों के साथ ही औसम लगता है, पता है। तो गाइस देखिए यहाँ पे सब्जी पूरा पक चुका है, तो फिर भी मैंने और पाँच मिनट मैंने ढक्कन डाल के पका लिया है। तो गाइस देखिए, और पाँच मिनट के बाद देखिए पानी, पहले जो पानी था वो ख़त्म हो चुका, जैसे सूख गया है पानी। अभी देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी बचा है, लेकिन ऐसा ही मैं मतलब ऐसा ही रखेंगे, इसमें और नहीं सुखाएंगे और पानी जैसे इतना पानी काफ़ी है इसमें। तो अभी गाइस पता है इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चीनी। तो चीनी को आप लोग स्किप कर सकते हो, क्योंकि हम लोग बंगाली हैं, हम लोग ना मतलब ऐसे वेज सब्जी में थोड़ा बहुत चीनी डाल के खाते हैं, तभी हम लोगों को अच्छा लगता है। और थोड़ा सा मैंने जीरा धनिया और वो जो ब्लैक पेपर है ना, इसका पाउडर, इसको ड्राई रोस्ट करके पाउडर बना के रखा है, ये वाला पाउडर डाल दिया है। इसका स्मेल बहुत अच्छा लगता है ये जो पाउडर है। तो गाइस अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है चीनी और ये जो ड्राई रोस्ट वाला जो पाउडर है ना, तो ये। और फिर देखिए बन चुका है पपीता आलू और चने का बहुत ही tasty recipe.
सो गाइस देखिए मैंने बोल में डाल लिया है और गरम गरम चावल या रोटी दोनों के साथ ही बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस आप लोग भी ट्राई कीजिए, एक बार ट्राई करके देखिए, बहुत बढ़िया बनता है। और चीनी अगर आप लोग देना पसंद करते हो तो दीजिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते क्योंकि क्योंकि हम बंगाली लोगों को ना वेज खाने में चीनी चाहिए ही चाहिए, क्योंकि हम लोगों का आदत है। सो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते फिर अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे से रहिए।